तो let start without wasting time. Market में हम लोगों ने कल क्या देखा था, अगर मार्केट गैप अप खुलेगी तो उस साइड में ट्रेड लेना है, गैप डाउन खुलेगी तो उस साइड में ट्रेड लेना है। ये एरिया अगर गैप अप खुलेगी तो ये एरिया आपका सपोर्ट का एरिया होगा, गैप डाउन खुलेगी तो ये एरिया आपका रेजिस्टेंस का एरिया होगा। सिंपल एनालिसिस थी, कोई टफ नहीं था। हमने खुलते ही 9:15 में बाय किया था, इसलिए मैं TELEGRAM पे मैसेज भी फ्लैश कर देता ताकि लोग अपने बेस्ट पहले से ही कॉल्स लगा के रख लें। मैंने कल आपको शीट दिखाई थी ना, उस शीट के ऊपर शॉर्ट कवरिंग ट्रैप थी, तो वो ट्रैप हो गए थे कॉल राइटर्स, है ना। तो खुलते ही आपका फिफ्टी एट रुपीज़ वाली आपकी फिन Nifty की कॉल जो थी वो एक सौ दस रुपये के आसपास गई थी। और Nifty बैंक की कॉल अगर मैं बात करता हूँ, क्योंकि जिस पे ट्रेड लिया था forty three thousand three hundred की कॉल आपकी वन एट्टी के आसपास से लेकर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास तक गई थी। यहाँ जाने के बाद ना इतना नीचे मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना नीचे जाएगी। हालांकि अगर आप ध्यान से देखोगे तो दो, दूसरा ट्रेड हम लोगों ने यहाँ बाय किया था, दो ही ट्रेड लिए बस, एक बाय का ट्रेड लिया था और एक मॉर्निंग में नौ पंद्रह पे ट्रेड लिया था। दोनों ही ट्रेड अपने प्लान थे। प्लान क्यों थे? हमेशा याद रखना कि अगर ट्रेडिंग में आप प्लानिंग करके चलोगे ना पहले से ही तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा, रादर देन कि हम अभी कोई डब्लू बन रहा है, कुछ एम बन रहा है, वो सब चीज़ है ना। यहाँ पे आसपास ही आपका सपोर्ट एरिया था। जब इसने यहाँ से एक पॉजिटिव एक्शन दिखाना शुरू किया तो समवेयर अराउंड हम लोगों ने इस जगह पे बैंक Nifty को दोबारा से बाय किया था। Nifty उतना स्ट्रांग नहीं थी जितना आपका बैंक Nifty और आपका फिन Nifty थे मॉर्निंग में भी और आपका सेकंड सेशन में भी। अभी अगर मैं बात करता हूँ तो क्या मार्केट क्लोज हुई, सबसे पहले वन डे का चार्ट देखो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जैसा भी है। इसने क्या किया है, डोजी बना रही है, ठीक है। यानी इससे हमें समझ में क्या आता है, इससे हमें ये समझ में आता है कि इंट्राडे के अंदर सेलर्स भी आ रहे हैं और बायर्स भी आ रहे हैं। अब कोई तो हारेगा, या तो सेलर्स हारेंगे एंड ऑफ the day में या फिर बायर्स हारेंगे। जब पता चलेगा तो आपको अच्छा ये भागा क्यों मार्केट, क्योंकि because fade ने रेट अपना हाइक नहीं किया था, जो यूएस का मार्केट था वो इसलिए भागा था बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से अपना मार्केट गैप अप खुला था और फिर उधर की तरफ थोड़ा ट्रेंड मिला था। अभी क्या हो रहा है इंट्राडे में अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपकी एक डोजी बन रही है, ठीक है। इससे पहले भी डोजी बनी थी, यानी during the day buyer sellers खूब फाइट कर रहे हैं कि किधर की तरफ भी मार्केट को लेके जाना है। अब जीतेगा कहाँ पे कौन, कैसे पता चलेगा? अगर वापस से मार्केट कौन सा लेवल आ रहा है, forty two eight hundred, this is a make और ब्रेक लेवल। अगर ये टूटेगा ना तो फिर आप एग्रेसिव सेलिंग की तरफ जाना होता है, जैसे हम लोग डिस्कस करते हैं एग्रेसिव सेलिंग वगैरह आपके किस तरीके से कहाँ कहाँ करनी होती है ना। और अगर ये वापस से ऊपर जाएगा तो ये आपका एक ट्रेंड रिवर्सल का साइन देना शुरू कर देगा, दिख रहा है। तो कौन सा भी आपका अभी के लिए क्या रेंज आ रही है, नीचे की forty two thousand eight hundred और ऊपर की रेंज थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं forty two thousand three fifty के आसपास इसका रेजिस्टेंस, अगर आपको याद होगा तो किस दिन हम लोगों ने देखा था, इसी दिन देखा था, है ना, कि थ्री फिफ्टी के आस फोर हंड्रेड के आसपास रेजिस्टेंस, और सेम चीज़ आप भी वहीं से रेजिस्टेंस से लौटी थी, ठीक।
अब कर, करना क्या है, अगेन ओपनिंग प्राइस। कल भी हम लोगों ने ये देखा था कि ओपनिंग प्राइस इज इंपॉर्टेंट, आज भी हाँ टुमारो के लिए भी हम लोग क्या देखेंगे कि ओपनिंग प्राइस इज इंपॉर्टेंट। सबसे पहले अगर आप देखोगे दिस इज अ, अगर बेरिश फ्लैग हो जाएगा वापस से इस स्विंग के नीचे जा रहा है, कौन सा आ रहा है वो 42,900, अगर इसके नीचे जाएगी वापस से तो अपने को एक शॉर्ट साइड का ट्रेड मिल जाएगा टुवर्ड्स अपना। फिर ये सपोर्ट ना आपकी काम नहीं करेगी बिकॉज वापस से सेलर है एक प्राइस एक्शन के साथ, फिर आपका ये वाली सपोर्ट भी टूटती हुई आपको दिख सकती है आने वाले टाइम में, ठीक है। यानी कि 42,900 आपका इंपॉर्टेंट लेवल है फॉर डाउन साइड। ऊपर के लिए कौन सा है, यहाँ पे शॉर्टिंग बनी थी और यहाँ से एक ये वाला मूव आता है ना जनरली, ये सारे बायर्स का जितने भी बायर्स होते हैं ना उन सबका स्टॉप लॉस आज की कैंडल का लो लगा हुआ है, इमेजिन करो। देखो हर चीज़ ना पूरा प्राइस सेक्शन बायर और सेलर ही है बस, और कुछ नहीं है प्राइस सेक्शन में। यहाँ पे आसपास आपका, आपका क्या लगा होगा, बायर्स का स्टॉप लॉस, एक सडन स्पाइक मिला, उसके बाद क्या होगा, शॉर्ट सेलर्स बैठे कहाँ पे, यहाँ पे। अगर वापस से मार्केट इस लेवल को क्रॉस करती है यानी कि 43,200, 250 के लेवल को क्रॉस करती है तो आपको ऊपर का मूव मिल जाएगा। यानी कि हमें करना क्या है, 42,900 और 43,200 इन दोनों की रेंज के बाहर जहां भी निकलेगा उधर की तरफ अपने को ट्रेड मिल जाएगा, सिंपल, कोई ज़्यादा वो नहीं है। ऊपर कौन सा रहा है 300 है और इवेंचुअली आपका 500 तो ऑब्वियसली राउंड लेवल होता है तो वो है ही है। 600 आपकी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, यानी कि अगर मुझे बेचने का मन कर रहा है ऊपर पे तो 500 600 के आसपास कोई मुझे नेगेटिव एक्शन मिलेगा तब मैं बेचूंगा। जैसे यहाँ पे एक पॉजिटिव एक्शन मिला था नीचे की साइड खरीदने का, वैसा नीचे कहाँ खरीदना है, नीचे अगर मार्केट ही 42,900 के नीचे जाता है तो फिर मैं नीचे खरीदने के लिए नहीं हूँ, मुझे नीचे नहीं खरीदना। फिर क्यों नहीं खरीदना नीचे, क्योंकि फिर आपकी ये, ये सारी सपोर्ट्स बेकार हो जाएंगी। यहाँ पे बार बार प्राइस आ चुका है। ऊपर पे कहाँ पे खरीदना है, अपना लेवल है 100 200 को क्रॉस करेगा तो अपने को बाई साइड पे जाना है, ठीक है। आते हैं Nifty पे। नाउ Nifty भी अगेन इसी जोन के अंदर आपका, कल हम लोगों ने देखा भी था, ये चीज़ बनी हुई थी, ये आपका एक सपोर्ट का काम कर रहा है और यस दोनों ही चीज़ें अपनी सपोर्ट से लौटी हैं, ठीक है। वापस से अगर मैं बात करता हूँ तो क्या वापस से जितने भी लेट से यहाँ पे आपके ये बायर सेलर्स है, ये आपके बायर सेलर्स का एरिया है, तो अगर शॉर्टिंग की तरफ जाना है तो मुझे कहाँ जाना है, 19,090 के नीचे साइड पे, ठीक है। बाइंग कहाँ जाना है, 19,150 के ऊपर अगेन बाइंग करना है। इस बीच में आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है, सिंपल। ऊपर के नीचे की सपोर्ट कहाँ आ रही है, 90। अच्छा, जैसे नीचे की सपोर्ट भी अभी खत्म हो गई ना, वैसे ऊपर की रेजिस्टेंस भी वीक होती जा रही है क्योंकि बार बार मार्केट हिट कर रही है ना। वन डे का चार्ट लगाते हैं पहले और बड़ा टाइम फ्रेम पे अपना देखते हैं, ठीक है। ठीक है, मार्केट ने चलिए हर बार हम लोगों ने ये चीज़ देखी हर बार कि कभी भी बॉटम वी शेप पे नहीं जाता है, एक रेड कैंडल पेंडिंग होती ही होती है, मार्केट नीचे है देन ऊपर गया, करेक्ट। अगर वापस से इसके ऊपर क्लोज होने में आपका रहा ये कैपेबल रहा तो बढ़िया ट्रेड आने वाले टाइम में आपको फिर 19400 19500 के भी मूव देखने को मिल सकते हैं। सेम चीज़ क्या है, अगर वापस से 1960 इसके नीचे क्लोजिंग जाएगा तो वापस से आप इसको डिटेस्ट कर लेगा, मतलब मूव आना ही है किधर की साइड भी, हो सकता है कल आए, हो सकता है मंडे को आए, बट मूव तो आना है, ठीक है।
अगर मैं बात करता हूँ कि बहुत वर्ष केस मान लो मान लो मूव नहीं आ रहा है, दोनों साइड अपॉर्चुनिटीज मिल रही है, तो कहाँ पे क्या करना है। ये आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है, और ये आपका एक सपोर्ट पॉइंट है, ठीक है। तो इस रेंज में आपको बिल्कुल बीचों बीच रेंज के ट्रेड लोगे तो फंस जाओगे। हमेशा याद रखना, कभी भी ना हम लोग यही गलती करते हैं कि कल भी साइडवेज मार्केट थी, साइडवेज मार्केट में अगर आप ट्रेड लेते रहोगे बीच में तो फंस जाओगे, है ना। अभी क्या करना है, सिंपल, इसके ऊपर जाएगा तो आपका एक प्राइस एक्शन ही बन रहा है, ऊपर गया, नीचे गया, ऊपर गया, ठीक है। ये मैं आपको वीडियो अलग से भी दे दूंगा कि सपोर्ट रेजिस्टेंस वीक कब होती है, स्ट्रॉन्ग कब होती है, कब टूटने के चांसेस होते हैं, कब टूटने के चांसेस नहीं होते हैं, वो एक अलग से वीडियो बना के दे दूंगा मैं, ठीक है। अभी फिलहाल देखोगे तो यही लेवल आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अपना ऑप्शन चेन पे नाइनटीन वन हंड्रेड, ओके, यानी हमारा वो बात सही थी कि नाइनटीन थाउजेंड एट्टी या सेवेंटी के नीचे ही हम लोग शॉर्टिंग के बारे में सोचेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपके मैक्सिमम पुट राइटर्स आके बैठ गए हैं, ठीक है। कॉल राइटर्स कितने हैं, यानी ये दीवार बन के खड़ी हुई है, ये दिख रही है, ये दीवार है, ठीक है। इस दीवार के नीचे जाएगा तभी अपने को शॉर्ट का मिलेगा, उससे पहले शॉर्ट नहीं करना। Seven lakh, twenty lakh, seven lakh, seventeen lakh, ठीक है, यानी कि ये आपका बहुत ज़्यादा वो नहीं है, कॉल राइटिंग नहीं है, तो डेटा आपका बुलिश साइड में ही है जो आपको बता रहा है, ठीक है। बैंक Nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो नाउ BankNifty के क्लोजिंग कहाँ हुई, तैंतालीस हज़ार फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर। ये वाले आपके मेंशन शीट में भी कर दूंगा कि कौन ये वाले कॉल राइटर्स कहाँ पे ट्रैप होंगे, ठीक है, तो वो आपको पता चल जाएगा कि शॉर्ट कवरिंग कहाँ ट्रिगर होनी है। ये नीचे आपका फोर्टी थ्री थाउजेंड ही आपका मेक और ब्रेक लेवल है, ठीक है। दो दो सौ पॉइंट ऊपर की रेंज एंड दो सौ पॉइंट नीचे की रेंज। ये स्ट्रेडल में मेंशन कर दूंगा प्राइस कितना है शीट के अंदर ही आपको एडिटर लगा देता है ना, वो शीट में देख लेना, तो उसी में पता चल जाएगा कि कहाँ पे अपने को ट्रेड लेना है। आज भी मॉर्निंग में हम लोगों ने क्या देखा था कि forty two thousand eight hundred seven hundred का कल यस्टरडे है ना, वो स्ट्रेडल था कि कहाँ पे आपके ट्रैपिंग होनी है। फिर Nifty में और देख लेते हैं क्या बन रहा है, तो अपना फिर कंक्लूजन निकाल लेंगे। Three lakh five lakh okay, ठीक है, कॉल्स हैं आपकी और पुट्स भी हैं, ठीक है, कोई ज़्यादा वो नहीं है, मतलब है तो ठीक है, अपने को निकल गया। यानी कि मार्केट में एक रेंज बनी हुई है, कौन सी रेंज है, forty two thousand eight hundred की, ऊपर है फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड की। ये एक चार सौ पॉइंट की रेंज है, जिधर की साइड भी निकलेगी। पता है क्या होता है, देखो दो चीज़ें हैं, अगर ऊपर की रेंज मार्केट तोड़ती है वन साइड में, मैं हाफ क्वान्टिटी बाय करूँगा, रिटेस्ट के बाद दोबारा जाएगी, बहुत बढ़िया चीज़ है। ये लेट से फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का लेवल है, ठीक है। या फिर क्या होगा, फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास एक बार जाएगी, फिर वापस नीचे आके फिर इस तरीके से बिल्टअप्स करके जाएगी, तो बहुत बढ़िया होगा, ठीक है। ब्रेकआउट का भी मैं बना दूंगा कोई ना कोई वीडियो ब्रेकआउट पे भी, कौन कौन से ब्रेकआउट लेजिट होते हैं, कौन से नहीं होते हैं, है ना। तो एनीवेज वो तो जब आएगी तब आएगी, उसको देखेंगे। तो ये अपनी रेंज हो गई। Nifty में क्या है, वही nineteen thousand zero seven zero नीचे का और वन फिफ्टी वन सिक्सटी ऊपर का, तो जो इधर की तरफ भी निकलेगा उधर की तरफ अपने को एक मूव देखने को मिलेगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.